ये हकिकत है और ये सच्चाई है कि सच्चा फकीर जो होता है वो दासन दास यू ही नहीं लिखता कई वर आपके दिल में आता होगा शैद बिदा जी वैसी लिख देते हैं वैसे नहीं संत वैसे कोई भी चीज नहीं करते हैं हमेशा याद रुखो उसका 100% कोई ना कोई बात ह सच होता है तो यही सच है कि आपका अगर कोई नौकर है को टॉलेट साफ करने आता है लेकिन उसने नाम ले रखा है तो हम तो उसके भी नौकर हैं यही सचाई है को उसके लिए भी दूआ करना हमारा फर्ज है करता है दूआ ही नहीं करते उसके कास सवारने के लिए मालिक से परते ही रहते हैं सुभाई ये फकीरी है इसी का नाम फकीरी है करने वाड़ा मालिक है कई वार होता है जिसे रात हम ने सुना कि इतने चम्दकर दिखाए उनको ये सजा-वो सजा और आब तो इतने चम्दकर हमने कभी कहा आपको चम्दकर दिखाएंगे किसी ने कोई भी बता दे, अब की नहीं कह रहे हैं, हम 1948 से कह रहे हैं, आज तक किसी को बोलाओ कि तेरे कोई चम्दकार दिखाएंगे, हम नीचे बैठ जाएंगे. तो आप इसी से समझो, कि आप सचे फकीर से जुड़े हैं, जब उसका नाम जपेंगे, यही मालिक ने काल को वचन दिये थे, कि अगर कोई फकीर आके नाम जपवाएगा, और मुरीद सचे दिल से जपेगा, फकीर सचा होगा, तो उसे कदम कदम पे चम्दकार होंगे, कोई रहोग नहीं पाएगा, आप पता होता नहीं, घ्यान होता नहीं, कहीं की बात कहीं जोड देते नाज, को कें देनेब पजाबी सून इस सपपाणिक, वह तल Frage पया जितना घ्यान उतनी बात करने हैं, लंभी चोड़ी, यह वह पता रती भर नहीं होता, तो हकीकत यह है कि ह हम चम्दकार का कहती ही नहीं, कभी नहीं बोलते की, कोई माई का लाला बताए कि इसको बोलाओ तरे को चम्दकार दिखाते हैं, तो तो हुई बात, आप उससे जोड़ें, तो ये तो कोई मतलब ही नहीं बैठता, हमारा तो मकसद होता है, ले बेटा, नाम ले ले, आप कभी जाम, नाम के टाइम में सुन लो, हम ये कहते होते हैं, अंदों को आखे मिली, कैंसर के इलाज ठीक हुए कि, पर हमारी कोई गरंटी नहीं, भावना आपकी है, करने वड़ा बाकवान है, इसके अलावा कभी शब्द बोला हो तो बताएं, तो चम्दकार वो होता है, कि हम ग बतल भी नहीं होता, हाँ, ये भगवान ने तब कहा था काल को की, जब उसने बचन ले लिए, कि तेरा कोई फकीर जाके चम्दकार नहीं दिखाएगा, परतेक्ष दिखाके कि किसी को बदलेगा नहीं की, अरे चम्दकार दिखाके बदलना होता तो दुनिया की राजी को न बदलने, सारी दुनिया बदल जाएगी अपने आपके, एक छोटे मोटे इनिसान को क्यों दिखाया जाएगी, वो कहेगा चलो मेरे को जम्दकार हों सारे नाम लो, सारे नाम बात कतम दो-चार दिन में और चलो सारे बापिस, तो ऐसा नहीं है, काल की नगरी में काल को मालि कि ने वचन दिये, कि हाँ, मेरा कोई संथ, कोई फकीर आके जहरा तोर पे चम्दकार नहीं दिखा सकता, पर वो मालिक मेरा नाम बताएगा, मुरीद उस पे दड़जकीन करेगा, सच्चा संथ होगा, उस पे दड़जकीन करेगा, अगर वो सुमन करेगा, तो उसे कदम कद पे चम्दकार अपने आप आते जाएंगे, और ऐसे हो रहा है यहां मुरीदों के साथ, तो यह शास्त नामशा मस्ताम दाता का रहमो करम है, उनकी द्या मेरे रहमत है, और हमेशा रोहानियत का ग्यान इतना गहरा होता है, इतना गहरा होता है, इसे समझना चाहिए पहले, फिर बोलें आप, जब तक आप समझे कुछ नहीं हैं बिना वचा, रुखानियत की बजाए आप दुनिया भी बाटे करते रहें, हसते रहें, हसा ते रहें, वो जादा अच्छी होती हैं, फ़रना समझ नहीं आती, लोग सोते हैं, यार हाँ, बात तो सच्छी है, नहीं, बात सची यह है जो हम आपको बता रहे हैं यह सो परसेंट सची यह है रोहानियत इसको आप चाहिए हजार बार बता दो लोगों को कि नहीं ऐसा है तो तो बताइए तो कहने का मतलब हमां गुश्चे नहीं है किसी जी एक परसेंट भी कभी गुश्चे नहीं होते यह भरम बढ़ करो सेवा करो दर्जगीन बुलंद होसले रखो तो मालिक उतनी ही ज्यादा जोलियां भरता ज्याता है कि